Hi friends, money maker two three zero seven में आपका बड़े दिल से स्वागत है। आज हम बात करने वाले RVNL share के बारे में। RVNL स्टॉक देख सकते हो कि आपका 280 तक का भी हाई गया हुआ था और उसके बाद जाके थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हुआ और देख सकते हो आज दिन का हाई गया हुआ था एकदम 280.880 पे। और यहाँ पे आज के दिन ट्रेडिंग सेशन में ब्रेकआउट हो चुका है। 259 का जो रेजिस्टेंस था, इस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट हो गया क्योंकि ऊपर ये 349 पे चला गया था, 346 के आसपास चला गया था और वहाँ से आपका प्रॉफिट बुकिंग हुआ और लगातार आपका सपोर्ट आके लिया है टू नाइन, टू ट्वेंटी नाइन। तो 229 के बाद 259 का आज के आज देख सकते हो कि रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट किया है हाई वॉल्यूम के साथ। और इसी तरह आपका नेक्स्ट जो टारगेट बनता हुआ दिखाई दे रहा है, अगर क्लोज व्यू लोगे तो क्लोज व्यू आएगा जो इसका हाई है, जो 345 के आसपास है। 345 इसका नेक्स्ट टारगेट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। और आज जिस हिसाब से आपका बायर अट्रैक्टिव हुआ है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपका RVNL को प्रोजेक्ट मिला है कल के दिन में, जो आपका इंटरनेशनल अफ्रीकन कंट्री और साथ ही साथ आपका यूरोपियन कंट्री में भी ये प्रोजेक्ट शुरू होने वाला है कुछ दिनों में। तो इस वजह से एक अच्छा खासा टारगेट आपके सामने आ रहा है, जो मेरे ख्याल से 345 का टारगेट नज़र आ रहा है। और बायर भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव हो गया है। 10% का आज सर्किट लगाया हुआ था और साथ ही साथ आपका देख सकते हो कि अभी भी स्टॉक 8.56% में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ से अब बुल रन शुरू हुआ है और लगभग लगभग एक अच्छा खासा बुलिश कैंडल यहाँ बनता हुआ दिखाई दिया है। तो इस हिसाब से RVNL में कल भी एक तेज़ी रहेगा, जो एक और रेजिस्टेंस जोन को क्रॉस कर सकता है, वो है 290 का लेवल। 290 का रेजिस्टेंस जो क्रॉस कर लेगा तो फिर आपका सामने बड़ा 314 का टारगेट आपके सामने होगा। और ये सब कुछ मेरे ख्याल से मार्च लास्ट तक, मार्च लास्ट तक आपको एक अच्छा खासा मेरे ख्याल से 350 प्लस भी टारगेट जा सकता है। मार्च लास्ट तक आपको होल्डिंग करना पड़ेगा। रेलवे स्टॉक में एक अच्छा खासा डेवलपमेंट गवर्नमेंट भी चाहता है और बजट भी अलर्ट हुआ है, लेकिन आपका पूरा अमाउंट बोला नहीं है, जो प्राइमा फेसी बोला हुआ है। अमाउंट बोलेगा आपका जुलाई में फुल बजट जब आएगा, ड्यू टू इलेक्शन आपका थोड़ा सा बजट, लेकिन अलॉटमेंट के हिसाब से बहुत ही बढ़िया आपका इसको प्रोजेक्ट मिला है। तो उस हिसाब से प्रोजेक्ट के बेसिस पे रेवेन्यू पे एक अच्छा खासा डिमांड रहेगा, एक अच्छा खासा ग्रोथ रहेगा। इस हिसाब से 350 प्लस टारगेट मार्च लास्ट तक आपको इस काउंटर में देखने को मिल सकता है। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। आप ही का चैनल है money maker two three zero seven. Thanks for watching.